Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. This is Dipesh Bhandari. आज हम डिस्कस करेंगे nifty का analysis, banknifty का analysis, आज मुझे कितना Profit हुआ, उसके पीछे का लॉजिक क्या था और उसका रिस्क रिवॉर्ड क्या था। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज मार्केट 18,307 के आसपास क्लोज हुआ। गाइस, आज कल अगर किसी ने हमारे लेवल्स को देखा होता और उस, उस बेस पर trade किया होता तो वो हर पॉइंट पर Profitable निकला था। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। मार्केट आज ओपन हुआ 307 के आसपास। ओपनिंग के साथ ही एक रेड कैंडल बन गई। मैंने आपको कल क्या कहा था, अगर ये 405 के ऊपर 5 मिनट भी trade करती है आपका लो स्टॉप Loss होगा और ऊपर आपका वन इस टू या वन इस थ्री टारगेट होगा। बट अगर आपका ये लेवल कट जाता है, ये लेवल कितना है, ऑलमोस्ट 312। आप कल की वीडियो एक बार चेक करके जरूर सुनना, आपको मैंने कितना लेवल कहा था। आपको मैं इधर एंड पे वीडियो पर एक वीडियो शेयर कर दूंगा, वहां पर आप क्लिक करके चेक कर सकते हो। मैंने कहा था 312 आपका लेवल टच होगा, अगर वो होल्ड नहीं कर पाया तो मार्केट उधर से नीचे गिरेगा। नीचे गिरने के बाद आपका पहला टारगेट क्या रहेगा, 282 के आसपास। एग्जैक्टली मार्केट ये लो बनाया 282 का। आप कैंडल पे चेक कर सकते हो 282.5 का लो लगा। ये चलने के बाद मार्केट थोड़ा सा ऊपर गया, बट यहाँ पर फिर से सस्टेन नहीं कर पाया और फिर से वन वे नीचे सेलिंग आ गई। अगला हमारा टारगेट था 259 का। 259 का टारगेट अगेन यहाँ पर मार्केट ने सस्टेन नहीं कर पाया और ब्रेकडाउन आ गया। जो हमारा लास्ट टारगेट, थर्ड टारगेट था, वो था 210 का। मार्केट नीचे आया ऑलमोस्ट 220 के आसपास, थोड़ा सा वॉलेटाइल रहा। अगेन यहाँ पर एक कट दिया, ब्रेकडाउन दिया, करते करते लो आज का कितना लगा 209.80 का। मार्केट ने आज हमारे तीनों टारगेट फुलफिल कर दिए। और अगर किसी ने यहाँ पर एक ग्रीन कैंडल देख करके नीचे अपना स्टॉप Loss लगा करके trade किया होता उसको वन वे ऊपर का भी Profit आ जाता। हमारे आज तीनों टारगेट हिट हो गए और हमारा आज अच्छा Profitable डे रहा। ऐसी अगर आप चाहते हो मैं वीडियो आपको रोज़ पब्लिश करूँ, मैं हर रोज़ आपको पी एंड एल दिखाता हूँ, ज़्यादा Trader नहीं दिखाते, इसीलिए आप वीडियो को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करते रहना। तो बात करते हैं अभी banknifty की। banknifty गाइस आज ओपन हुआ ऑलमोस्ट अराउंड 42,545 के आसपास। ये banknifty की तरह अगेन पहले रेड कैंडल दी, बट nifty वन साइड गिरता रहा, बट ये एक बार ऊपर गया, सस्टेन नहीं किया 567 का। मैंने कल क्या कहा था, इसके ऊपर अगर सस्टेन करे 5 मिनट नीचे आपका एसएल होगा और वन इस टू थ्री का टारगेट होगा। मार्केट सस्टेन नहीं किया, नीचे गिर गया। आपकी सेकंड सपोर्ट थी 396, मार्केट ने लो लगाया 393, थोड़ा ऊपर जाने की कोशिश की बट सस्टेन नहीं कर पाया, अगेन नीचे गिर गया। banknifty का जो हमारा थर्ड लास्ट टारगेट था वो था 231 का। एग्जैक्टली मार्केट ने लो कितना बनाया आज 223 का। हमारे nifty के और banknifty के तीनों टारगेट हिट हो गए और अगर किसी ने बाद में उससे तेजी की होती तो वो भी Profitable रह जाता। तो गाइज इसीलिए मैं कहता हूं आप वीडियो को अच्छी तरह सुना करो, बीच में स्किप मत करा करो, इसीलिए आपको हर लेवल्स को क्लैरिटी ज़्यादा होगी। nifty की अगर मैं बात करूं कल किधर खुलेगा, कल के लिए क्या हम सोच सकते हैं, कल तो सॉरी छुट्टी है, मंडे के लिए क्या करेंगे हम।
अगर 307, अगर मार्केट एट पर खुलता है, थोड़ा सा गैप अप खुलता है या थोड़ा सा गैप डाउन खुलता है, अगेन अगर 398, एक तो ये लेवल है अपना, और अगर इसको थोड़ा सा आगे खींच दे हम, ऑलमोस्ट ये लेवल बनकर क्या गया 380, 380 के ऊपर अगर 5 मिनट की क्लोजिंग देगा, नीचे अगेन हमारा एसएल होगा जो कैंडल का लो बना होगा, और टारगेट हम वन इस टू या वन इस टू थ्री हम कर सकते हैं। अगर मार्केट एट पर खुला या थोड़ा सा नीचे खुला, अगर ये ब्रेकडाउन देता है तो हमारा फर्स्ट टारगेट अगेन 210 का रहेगा। बट अगर 210 भी होल्ड नहीं करता है तब हमें थोड़े से एग्रेसिव टारगेट और nifty के नीचे आ सकते हैं। वो ऑलमोस्ट पहला टारगेट रहेगा 150 के आसपास का, 155 के आसपास का। उसके बाद हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं 117 के आसपास का। अगर मैं बात करूं banknifty की, banknifty भी अगर 437 के आसपास बंद हुआ है, अगर एट पर खुलता है इस लेवल के ऊपर 5 मिनट की क्लोजिंग देता है, हमारा नीचे एसएल होगा जो कैंडल का लो होगा, और ब्रेकआउट वन इस टू हम एक्सपेक्ट करेंगे। अगर मार्केट इन चारों रेंज में से किसी भी एक रेंज को ब्रेक करता है, नीचे वाला हमारा टारगेट रहेगा, और जो लास्ट टारगेट हमारा banknifty का वो ऑलमोस्ट 41,968 के आसपास आएगा। और अगर ये लेवल ब्रेक होता है तब हमें बहुत नीचे के टारगेट मिल सकते हैं। ऑलमोस्ट पहला हमें 600, 41,600, अगर आप पॉइंट वाइज देखोगे तो ऑलमोस्ट 300 पॉइंट हमें यहाँ पर मिल जाएंगे, और नेक्स्ट हमें 300 और मिल सकते हैं। मार्केट में हमें 600 पॉइंट तक के मिल सकते हैं अगर ये 41968 का 5 मिनट या 15 मिनट के आसपास का, 15 मिनट आप इधर देखना 41968 अगर क्लोज करता है 15 मिनट की कैंडल, तो हमें 598 देन 324 के आसपास के टारगेट मिल सकते हैं। तो चलिए आज का आपको मैं Profit दिखा देता हूँ। एक मैंने स्टॉक भी trade किया है, वो सिर्फ मंडे के लिए नहीं है, बट इनफैक्ट वो थर्सडे के लिए है, जो एक्सपायरी स्टॉक्स की होगी। उसके पीछे का मेरा लॉजिक क्या है, क्या मैंने किया है, आपको मैं एक बार दिखा देता हूँ। तो आज का जो मेरा Profit था, मैंने बहुत कम क्वांटिटी पे trade किया था, इसलिए मेरा Profit 3170 आ रहा है। और जो स्टॉक मैंने trade किया वो है मैरिको। ये 2300 का Loss आपको दिखा रहा है, बट ये एडजस्टेड नहीं है। वो जो आपको मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे जब मैं इसका Profit बुक करूंगा या Loss बुक करूंगा तब आपको मैं दिखा दूंगा इसमें मैंने क्या किया था। मैरिको की बात करें, मैरिको में एक बड़ा ब्रेकडाउन आया है, इसीलिए मैंने मैरिको trade किया। स्टॉप Loss बहुत छोटा है और Profit बहुत बड़ा है इसमें। मैं मैरिको का चार्ट खोलता हूँ, ऑलमोस्ट आज 486.10 के आसपास इसने क्लोज किया है। आप देख सकते हो, अगर हम इसको लाइन इधर को खींचे, सपोर्ट को, रेजिस्टेंस हम ऊपर को लें, आज इसने अपनी सपोर्ट को ब्रेक किया है। ऑलमोस्ट इसकी सपोर्ट सिर्फ 487.45 के आसपास, 486.10 के आसपास इसने क्लोज दिया है। हमारा जो स्टॉप Loss होगा वो ऑलमोस्ट या तो हम 495 का रखेंगे, नहीं तो ऑलमोस्ट 493 टू 495 के आसपास हम एसएल अपना रख सकते हैं। हमारा जो टारगेट रहेगा वो कितना रहेगा, अगर पहले मैं आपको वीकली भी दिखा देता हूँ, क्योंकि ब्रेकडाउन जो होते हैं ये बहुत बड़े ब्रेकडाउन होते हैं। ये देखो वीकली यहाँ पर एक बार इसने सस्टेन किया, अगेन बाउंस बैक कर गया, नीचे बाउंस बैक कर गया। इस बार ये बाउंस बैक नहीं कर पाया, ये नीचे को गिर गया है। अब मार्केट में क्या होगा, मंडे को शायद थोड़ा सा गैप अप खुल सकता है, 488, 489 कुछ भी खुल सकता है, बट वहां से एक बार सेलिंग आ, आ करके 473 और 4 के आसपास, ये मैं लेवल आपको मार्क कर देता हूँ, ऑलमोस्ट 473.35 के आसपास हम इधर अपना Profit बुक करेंगे।
फर्स्ट टारगेट हमारा रहेगा ये और सेकंड टारगेट हमारा ऑलमोस्ट 467 के आसपास रहेगा। बट हम ट्राई करेंगे 473 के आसपास बुक कर दे, क्योंकि एक्सपायरी है, एकदम से प्रीमियम अगर ऊपर चढ़ गया तो शफल भी होगा, क्योंकि जब भी एक्सपायरी के आसपास हम आए तो जल्दी से जल्दी अपना Profit बुक करो। एज एन ऑप्शन बायर आपको प्रॉपरली अपना Profit बुक करना पड़ता है, नहीं तो एक मिनट मार्केट आपका लॉस कर देगी। आपको अगर मैं दिखाऊं डेली टाइम फ्रेम पर, अगर हम ये देख करके चले हमारा रिस्क रिवॉर्ड कितना है, तो रिस्क रिवॉर्ड हमेशा मैं बता दूं, अगर आप ओवर एंड लेकर के चलते हो तो वन इस टू थ्री के आसपास का ऑलमोस्ट आपका होना चाहिए। मैंने यहाँ पर ऑलमोस्ट trade लिया था 487 के आसपास, स्टॉप लॉस मेरा 473 के आसपास रहेगा। पहला जो मेरा टारगेट रहेगा ऑलमोस्ट 473, इधर one is equal to two point five का रहेगा। और अगर मैं इसको होल्ड करता हूँ या ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का यूज़ करता हूँ तो 67 तक का मैं टारगेट एक्सपेक्ट कर सकता हूँ, जो one is equal to three point five के आसपास आता है। तो ये था मेरा स्टॉक का जो मैंने आपको बताना था। मैंने आज के लिए trade बनाया है और शायद मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे को बुक करूँगा। जैसा भी रहेगा मैं आपको बता दूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो guys do like, share, comment and subscribe my channel. Thank you and have a nice day.